हमेशा मर्द गलत नहीं होता, औरत भी गलत हो सकती है, लेकिन हमारा माइंडसेट है। अगर कोई मर्द किसी औरत को थप्पड़ मारता है, तब हम कहते हैं कि बड़ा जालिम मर्द है, और अगर कोई औरत किसी मर्द को थप्पड़ मारती है, तब भी हम कहते हैं कि ज़रूर मर्द ने कुछ बदतमीजी की होगी। हर हाल में हम मर्द को ही गलत समझते हैं।
So hey guys I am back with a new video और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं हमारी प्रिया दर्शनी। वैसे तो इस वर्ड का मीनिंग होता है कि अतुल्य खूबसूरती, अतुल्य सुंदरता, वो चीज मुझे नहीं दिख रही है, क्योंकि सुंदरता जो है इनके फिल्टर मारे हुए फोटो की वजह से तो बिल्कुल भी नहीं होती है, जबकि सुंदरता अंदर से होती है। भले से आप मोटे हो, पतले हो, काले हो, गोरे हो, नाटे हो, लंबे हो, जो भी हो, लेकिन आपकी अंदरूनी जो खूबसूरती होती है, मतलब इनर ब्यूटी जो होती है, वो मेन होती है, जो कि इस लड़की के अंदर में दूर दूर तक नहीं देखा जा रहा है। और वैसे भी ये प्रिय और इनका दर्शन कोई नहीं करना चाहता। इस टॉपिक के ऊपर मैं कुछ बात करना चाहूंगा जिसमें जो है आपको अपनी कुछ ना कुछ यार योगदान देना पड़ेगा कमेंट सेक्शन पे जा करके और अपने आसपास होने वाली चीजों को लेकर के। जैसे कि हमने हमेशा से ये नोटिस किया है कि अगर सड़क पे कोई भी किसी के साथ में झगड़ रहा हो और उसमें अगर मेल फीमेल हो और अगर वहां पे पब्लिक की साइड लेने की बात हो, तो पब्लिक सीधे तरीके से साइड एक लड़की की लेती है, लड़के का बिल्कुल भी नहीं। और उस वक्त में सोचने समझने की सारी ताकत खत्म हो जाती है। माइंड जो है उनका कॉन्शियस माइंड बोलो या फिर सबकॉन्शियस माइंड, बस एक ही चीज कहता है कि हमें लड़की को सपोर्ट करना है, लड़की मीन्स के वो लड़की जो है कमजोर है। सबसे पहली बात, अगर आप लड़की को सपोर्ट करना चाहते हो ना, तो लड़की को कमजोर समझना ही बंद कर दो, क्योंकि जिस पल से आप शुरू करते हो यह समझना कि बेचारी लड़की कमजोर है, हमें उसका साथ देना चाहिए, उसी वक्त आप एक फीमेल का रिस्पेक्ट खो चुके होते हो और वहीं पर जो है ना आप भेदभाव कर चुके होते हो। और यहां पे वही चीज हुआ है। प्रियदर्शनी ने जिस तरह से शहादत अली को रास्ते पे रोक करके तड़ातड़ बाईस थप्पड़ लगा दिए, उसको देख करके यही लगता है कि लड़की किसी भी एंगल से कमजोर नहीं होती है, वो अपनी पे आए तो अच्छे अच्छों को नानी की दिला दे। लेकिन यहां पे जो चीज उन्होंने किया है वो एक्ट कहीं से भी एप्रिसिएशन एक्ट नहीं लगता है कि हाँ उस चीज को अप्रिशिएट किया जाए। बिल्कुल ऐसा ही इंसिडेंट एक बार जो है जोमैटो बॉय की तरफ से हो गया था, जिसमें जो है लोगों ने सबसे पहले लड़की का सपोर्ट किया था। इस केस में और उस केस में फर्क है, क्योंकि इस केस में सीधा लड़के का सपोर्ट किया गया है। अब कहोगे कि ये दोनों सिमिलर कैसे हो सकता है? सिमिलर कुछ इस तरह से हो सकता है कि उस वक्त में जो भीड़ खड़ी थी उसमें से अधिकतर लोगों का यही मानना था कि जरूर लड़के ने कुछ किया जिसकी वजह से ये लड़की इसको झापड़ पे झापड़ जड़ी जा रही है। उसमें से कुछ लोगों ने हिम्मत करके आगे बढ़े और आगे बढ़ने के बाद में उन दोनों को छुड़ाने की कोशिश की, लड़की को गलत ठहराया, पर वहां से उनको भी थप्पड़ ही मिला है। तो जोमैटो बॉय की अगर बात की जाए तो इन्होंने भी वही किया कि भाई लड़की को जाकर के डिलीवरी दिया, लड़की जो है अपना खाना फ्री करवाना चाहती थी, जस्ट लाइक हमारे बाबूराव। आपको याद होगा वो एड कि ताना नाना ना धी के पिज्जा आएगी, और उसके पीछे में भाई लॉजिक ये था कि अगर 30 मिनट क्रॉस हो जाता है फ्री पिज्जा, फ्री पिज्जा। बिल्कुल वैसे ही जो है ना जोमैटो वाला केस में हुआ था। लड़की को लगा कि मैं कुछ थोड़ा सा मचांड करूंगी और लड़के के पास से मैं फ्री का खाना ले लूंगी, जबकि ये बहुत बड़ी इन्फ्लुएंसर थी और इस बार भी ये लड़की भी बहुत बड़ी इन्फ्लुएंसर है।
पता नहीं, इससे पहले तो कोई इसे नहीं जानता था, लेकिन हाँ इन्फ्लुएंसर है, इनके अभी सोशल मीडिया में जो है बहुत अच्छा खासा मतलब चलता है। हम तो कुछ ही नहीं है इनके सामने में। तो उस वक्त में भी लड़की का सपोर्ट किया गया और उसके बाद से लड़के ने जब अपना पक्ष रखा तो भाई उसके ऐसे सीधा घूम गया लड़के की तरफ में केस कि भाई लड़का सही है। पर उस वक्त तक जो है जोमैटो ने यह फैसला कर लिया था कि भाई लड़का गलत है, हमारा जो ब्रांड का इमेज है वो बहुत ज्यादा डैमेज हो सकता है, तो भाई हमें इसको अपने साथ में नहीं रखना चाहिए। फिर जब लोगों ने बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट किया, अपना एक ट्रेंड चलाया ट्विटर पे, यहाँ वहां सोशल मीडिया पे, तो फिर वापस उनको उनकी जॉब मिल गई। पर इज्जत का क्या? यही इज्जत के बारे में आज शहादत अली बात कर रहे हैं कि मुझे मेरा सेल्फ रिस्पेक्ट वापस चाहिए। और जहां तक कि लड़की के बारे में सोच है, मैंने इससे पहले भी दो Videos बनाए हैं, लेकिन उसमें इस टॉपिक के ऊपर मैं बात नहीं किया है। अभी मेरे दिमाग में एक चीज आ रहा है कि कहीं ये लड़की उन लोगों में से तो नहीं है, एक जमाने पे लोग हाथ में दवाई का बॉटल लेके घूमते थे और सीधा गाड़ी के सामने आके धाड़ से गिर जाते थे। गाड़ी चलाने वाले को लगता था कि उनके गलती की वजह से वो गिर चुका है और उनकी दवाइयों को देख करके वो हिल जाते। फिर वो बताते कि उसकी कोई फैमिली मेंबर जो कि हॉस्पिटल में एडमिट है और उनके लिए ये दवाई लेकर जा रहे थे, वो बहुत गरीब है और तुमने ये सारा चीज तोड़ दिया, मेरे को भी जान से मारने की कोशिश की। फिर जो वो दंपत्ति होते थे या जो भी ड्राइवर या जो भी गाड़ी के अंदर में होते थे, उस जमाने के हिसाब से गाड़ी हर किसी के पास में नहीं होती थी, तो जिनके पास में गाड़ी उनके पास में पैसा था भाई, अच्छा खासा था, ड्राइवर के पास में भी पैसा निकल आता था, तो भाई उनके जेब में जितने भी पैसे होते थे वो निकाल करके उनको दे देते थे और वो चले जाते थे। और उसके ऐसे फिर नेक्स्ट डे या फिर कुछ घंटों के बाद फिर से वही इंसिडेंट दोहरा दिया जाता था। सबसे पहली बात, उस वक्त में कोई भी सीसीटीवी कैमरा नहीं हुआ करता था। उस वक्त में लोग जो है किसी के फड्डे में उस तरह से नहीं पड़ते थे जिस तरह से आज पड़ते हैं। आज सारे इंसिडेंट होने के बाद में कम से कम ये कोशिश तो करते हैं कि उनको जस्टिस मिल जाए, उस टाइम पे ऐसा नहीं होता था। तो मुझे लगता है कि ये लड़की कहीं यही काम तो नहीं ना करती थी कि भाई सीधा जाके खड़े हो जाओ, क्योंकि जिस तरह से वो देखी जा रही है सीसीटीवी फुटेज में कि वो एकदम धाकड़ तरीके से चलते हुए आ रही है और वो बस इस इंतजार में थी कि कौन सी गाड़ी उससे हल्का सा टच हो और उसके साथ मचान करे। शहादत अली की सबसे बड़ी गलती ये थी कि वो डर के मारे अपनी गाड़ी को रोक लिया, वो अपना नंगा पहलवान के जैसे उसके ऊपर से गाड़ी नहीं चढ़ाया और रोका, इंसानियत के नाते रोका कि भाई अगर अगर लग गया तो। वो रोकना ही उनकी सबसे बड़ी गलती थी और उनके लिए बहुत बड़े सॉफ्ट टारगेट बन गए। उनको एक चीज पता है, ह्यूमन साइकोलॉजी और खास करके जो मेल होते हैं उनकी जो साइकोलॉजी होती है उनको बहुत अच्छे से वो जानती है और उनको पता था कि अगर मैं मारूंगी कुछ भी करूंगी, लोगों का सबसे पहला यही ख्याल आएगा दिमाग में कि इस लड़की के साथ कुछ गलत हुआ है और इसके वजह से ये लड़की इसको मार रही है, जरूर लड़के ने कुछ किया होगा, मतलब मेल ने कुछ किया होगा तभी फीमेल ऐसा हरकत कर रही है। ये साइकोलॉजी जो है बहुत बहुत पुराना है और लोग इसी चीज को हमेशा से फॉलो करते हैं और अभी भी जितना भी इस पे वीडियो बना लो या जितना भी कुछ कर लो, ठीक है, पर पक्ष हमेशा लड़कियों का ही स्ट्रांग माना जाता है कि अगर पुलिस केस हुआ तो अगर लड़की ने केस दायर किया तो उसका केस बहुत ऊपर जाता है और किसी लड़के ने किया तो उसके साथ में यही करते हैं, चुपचाप बैठेगा तू, समझा ना, वरना वरना एक लठ में तेरे को अंदर डालूंगा, समझ में आया तुझे? कुछ इस तरह से बिहेवियर होता है। और लड़की के साथ में मैडम बोलो क्या हुआ, आप पे उनकी बात आपसे शुरू होती है और लड़कों की बात तू से शुरू होती है। तूने क्या किया रे, ये होता है उनका टोन। और जब लड़की आती है, हाँ मैडम बैठिए ना, मैडम को पानी दो, मैडम पूछो क्या हुआ, मैडम को क्या हुआ पूछो, इस तरीके से ट्रीट किया जाता है। तो जो आप इक्वालिटी की बात करते हो ना, वो यहाँ पे आके टूट जाता है। और यही चीज जो है इस केस के अंदर में भी हुआ है, जोमैटो वाले टाइम पे भी हुआ और इस बार में भी यही हुआ है कि भाई लड़की का पक्ष सबसे पहले सुना गया, लड़की के केस करने के ऊपर में लड़के को पहले जेल में डाला गया, और एविडेंस होने के बावजूद, पूरी दुनिया अपनी खुली आंखों से देखने के बावजूद भी पुलिस को यह चाहिए कि भाई केस करने के लिए कुछ स्ट्रांग सबूत तो मिले। जब तक पब्लिक का प्रेशर नहीं आया, जब तक ये जनता जनार्दन ने अपना फोर्स नहीं दिखाया, तब तक उन्होंने केस दायर नहीं किया था, एफआईआर नहीं लिया था। तो समझ पा रहे हो, हमारी साइकोलॉजी को बदलने की जरूरत सबसे पहले यहीं पे। अगर आप कहीं पे रेलवे स्टेशन पे हो, टिकट काउंटर पे जाकर के टिकट खरीद रहे हो और कोई लड़की अचानक से, मतलब आप आधे घंटे से लाइन पे खड़े हो और अचानक से एक लड़की आती है और आने के बाद बोलती है भैया मेरे एक टिकट निकाल दोगे, भले से उसके मुंह से भैया ही निकल रहा हो, लेकिन आप एकदम रेडी हो जाते हो हीरो बनने के लिए कि हाँ लो मैं निकाल देता हूं। मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूं कि लड़की जब आए, कोई भी फीमेल आए और उसको हेल्प ना करो। अगर उनको जरूरत है देन आप हेल्प करो। आप देख रहे हो अच्छी खासी लड़की आ करके आपको बोल रही है मेरा टिकट निकाल दो, बाकी पीछे में तो सारे के सारे चू खड़े हैं ना। तो अगर इक्वालिटी की बात कर रहे हो उनको सीधा बोलो मैम आप भी हमारे जितने ही स्ट्रांग हो, आप भी हमारे जैसे लाइन लगा के खड़े होके टिकट निकाल सकते हो, प्लीज आपका वहां पे लेडीज वाला लाइन है, वहां पे जाके खड़े होइए और आपको टिकट मिल जाएगा। आई होप आप लोग मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। आपका क्या टेक है मेरी इस ख्याल से, आप कितना वाकिफता रखते हो उस बारे में जाकर के कमेंट सेक्शन पे बताओ। और ये वीडियो किसी को भी मतलब नेगेटिव दिखाने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ बात कर रहा हूं awareness की कि आप अगर नेक्स्ट टाइम हो ना तो लड़की का जो पॉइंट ऑफ व्यू है उनको सुनो, उनकी सारी बातों को बैठा करके प्यार से सुनो, हाँ मैडम आप बोलो क्या प्रॉब्लम है, पर साथ ही साथ दूसरा पक्ष भी सुनना बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारे इसमें अभी भी यही हुआ है कि जो सबसे ज्यादा कमजोर दिखा हमने उसको सबसे पहले सपोर्ट किया। लकीली वो जो है अभी तक इस तरह का साबित नहीं हुआ कि वो किसी तरह से गलत है, लेकिन हम हमेशा यही करते हैं कि ये कमजोर है तो हमें इसका सपोर्ट सबसे पहले करना चाहिए। नो, आपको सबसे पहले पक्ष सुनना चाहिए, बात सुनो, बैक स्टोरी के पीछे में मत जाओ यार। सबसे पहले सुनो कि उसका पक्ष क्या है, दोनों को कंपेयर करो, फैक्ट्स चेक करो, then then you can help them. समझ में आ रहा होगा आपको मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं। सबसे पहले जो आपकी मानसिकता है उसको ये समझाओ कि अगर किसी को बराबरी देना चाहते हो तो बराबरी सुनना भी शुरू करना पड़ेगा। अगर आप बराबर तरीके से सुनोगे then you can understand that what's the real fact and what's the real incident. That's it from my side. What's your take, please do comment. मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल का बटन दबा लो।